जूले ladakh में नमस्कार या ग्रीटिंग्स के लिए जूले कहते हैं। और आज यहाँ पर साठवां दिन है अनशन का और अल्पसंख्यक समुदाय के लोग यानी कि माइनॉरिटीज़ के लोग नौवें दिन पर हैं अनशन के। दोस्तों, सबसे पहले तो मैं आप सभी का, जिन्होंने देश और दुनिया भर से ladakh के इस अनशन और इस आंदोलन का समर्थन किया, पूरे ladakh की तरफ से धन्यवाद करना चाहता हूं। और दूसरी बात, आप लोगों में से बहुत से लोग शायद ये सोचते हैं कि इस आंदोलन का नेतृत्व मैं कर रहा हूँ, इसका चेहरा मैं हूँ। असल में मैं भी आप लोगों की तरह इस आंदोलन के समर्थन के लिए आया हूँ, अपना दायित्व निभा रहा हूँ इस पृथ्वी के लिए और यहाँ की संस्कृति और लोकतंत्र के लिए। इस आंदोलन का नेतृत्व कर रही है Apex Body, जो कि बहुत सारे संस्थाओं का और धार्मिक नेताओं का एक संगठन है और उनके सर्वोच्च नेता हैं श्री थुपस्तान छेवांग जी। चलिए आज मैं आपको परिचय दूं ladakh के इन नेताओं का जिन्होंने ladakh को राह दिखाया है। श्री थुपस्तान छेवांग अब सतहत्तर वर्ष के सबसे सम्मानित ladakh के नेता हैं और उन्हें ladakh के गांधी भी कहा जाता है। थुपस्तान छेवांग जी ने अपना राजनीतिक जीवन उन्नीस सौ बहत्तर में एक युवा नेता के रूप में शुरू की, जब उन्होंने एक आंदोलन छेड़ा ladakh को केंद्र प्रशासित प्रदेश बनाने के लिए। इस दौरान तत्कालीन जम्मू कश्मीर सरकार ने उन्हें बहुत यातनाएं दी, चालीस दिन लगभग जेल में रखा और बहुत उत्पीड़न भी किया। उसके बाद भी वे ladakh की संस्कृति और प्रकृति को विभिन्न संस्थाओं में काम करते हुए नेतृत्व देते रहे। फिर उन्नीस सौ उनासी में एक और आंदोलन छेड़ा गया ladakh को यूटी बनाने के लिए, जिसके फलस्वरूप उन्नीस सौ पचानवे में यूटी से थोड़ा घटकर ladakh ऑटोनॉमस हिल काउंसिल का गठन हुआ और इसमें ladakh भर ने उन्हें निर्विरोध इसके अध्यक्ष के रूप में चुना। और इस दौरान उन्होंने बहुत ladakh का विकास किया। एक सच्चे स्टेट्समैन की तरह उन्होंने सिर्फ पाँच साल के काल के लिए नहीं बल्कि पीढ़ियों के विकास के लिए ध्यान देते हुए शिक्षा में बहुत सुधार लाया। गैर सरकारी संस्थाओं के साथ मिलकर काम करते हुए उन्होंने शिक्षकों का प्रशिक्षण करवाया, किताबें पुस्तकें बनवाई और गांव-गांव में विलेज एजुकेशन कमिटीज़ गठन किया, जिसके फलस्वरूप शिक्षा में बहुत बड़ा परिवर्तन आया और दसवीं की परीक्षाएं जो कि केवल पाँच प्रतिशत होती थी ladakh में तब सफलता, वो बढ़कर पचहत्तर प्रतिशत तक पहुंच गया। फिर दो हज़ार चार से वो पाँच साल के लिए ladakh के सांसद बने लोकसभा में।
थुपस्तान जी का एक ही लक्ष्य रहा था, ladakh को स्वायत्त दिलाना एक केंद्रीय प्रशासित प्रदेश के रूप में, यानी कि यूटी के रूप में। फिर उन्होंने 2014 में भारतीय जनता पार्टी से नाता जोड़ा और उसके सांसद बने ladakh की तरफ से, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी का वादा था कि ladakh को छः महीने में वो यूटी बनाएंगे अगर वो सत्ता में आए। बीजेपी ladakh में कुछ दर्जनों लोगों की पार्टी थी, छोटी सी, और थुपस्तान जी ने इस पार्टी को ladakh के सबसे बड़े पार्टी के हद तक पहुंचाया और वो सांसद बनकर दिल्ली गए। मगर फिर 2018 तक आते आते उन्हें उम्मीद नहीं दिखी ladakh को यूटी बनाने की इस पार्टी द्वारा, तो उन्होंने इस सांसद के पद से भी इस्तीफा दे दिया और अलग हो गए। शायद इसी कारण से कि अगली बार जब 2019 में भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनी तो उन्होंने ladakh को यूटी घोषित कर ही लिया। अब थुपस्तान जी बहुत प्रसन्न हुए और फिर से भारतीय जनता पार्टी से नाता जोड़ने लगे। मगर फिर एक और बदनसीबी ये हुई कि जो प्रकृति और संस्कृति का संरक्षण छठवें शेड्यूल में देने का बीजेपी ने वादा किया था 2019 के इलेक्शन में, वो फिर एक साल के अंदर उस वादे से भी मुकरने लगे। तब उन्होंने मजबूर होकर लेह के सारे संस्थाओं और नेताओं को एकत्रित करके Apex Body का गठन किया और फिर कारगिल डेमोक्रेटिक अलायंस के साथ मिलके एक आंदोलन छेड़ा ladakh को छठवें शेड्यूल में शामिल करने के लिए। तो ये थे थुपस्तान जी, जिनके बारे में ये कहा जाता है कि वो बहुत से पदों पे रहे मगर उन्होंने अपने लिए कुछ भी नहीं किया और उनके पास आज कुछ भी धन दौलत नहीं है, इसलिए ladakh के लोग उनको देवता समान मानते हैं। ladakh Apex Body के दूसरे शीर्ष नेता हैं छेरिंग दोरजे लाकरुक जी। वह ladakh में बहुत से पदों पर जनता की सेवा करते रहे हैं, जैसे ladakh बुद्धिस्ट एसोसिएशन के पहले युवा अध्यक्ष के रूप में, फिर एमएलए के रूप में, फिर एमएलसी के रूप में, जम्मू कश्मीर असेंबली में कैबिनेट मिनिस्टर के रूप में और जो ladakh के हिल काउंसिल के चेयरमैन भी रहे हैं। हाल के वर्षों में उन्होंने ladakh Apex Body के को चेयरमैन के रूप में नेतृत्व दिया और आज वे ladakh बुद्धिस्ट एसोसिएशन के अध्यक्ष के रूप में बहुमत से चुने गए। तो ये थे ladakh के नेता जो अगुवाई कर रहे हैं इस आंदोलन के। Apex Body में बहुत से धर्मों के और संस्थाओं के नेता भी हैं। आज आप लोगों का धन्यवाद करते हुए ladakh का समर्थन करने के लिए मैं आपका परिचय इन नेताओं से करना चाहूँगा। तो ये है सेरिंग दोरजे लाकरुक साहब जो एपेक्स की नेतृत्व कर रहे हैं और ये हैं Apex Body के लीडर्स जो लेह में इस अनशन और इस आंदोलन की नेतृत्व कर रहे हैं, जिनके बारे में मैंने अभी आप लोगों को बताया। हम सब आप लोगों को जो कि भारत के अलग अलग शहरों में और दुनिया भर में ladakh के सपोर्ट में निकल के आए थे, उन सब को धन्यवाद करते हैं। जूले।